Hello friends, welcome to Prashant I A S. So friends, last class में हम भारत के राष्ट्रपति यानी कि president of India के बारे में चर्चा कर रहे थे और इस क्लास में हम अपने डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। सो फ्रेंड्स, कल की क्लास में मैंने आपको बताया था कि राष्ट्रपति के चुनाव में राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य वोट देते हैं, यानी कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्टेड मेंबर्स वोट देते हैं। और यदि इस बात को हम आसान भाषा में कहें तो हम यह कह सकते हैं कि एम एल एज या फिर विधायक राष्ट्रपति के चुनाव में वोट देते हैं। अब फ्रेंड्स, मान के चलिए, what if president's rule is imposed on an assembly, यानी कि क्या हो यदि किसी विधानसभा पर राष्ट्रपति शासन लागू हो। ओके, क्या हो यदि किसी विधानसभा पर राष्ट्रपति शासन लगा हो। तो यदि किसी विधानसभा पर राष्ट्रपति शासन लगा हो तो दो कंडीशंस हो सकती हैं। सबसे पहली कंडीशन हो सकती है कि वो विधानसभा सस्पेंडेड हो, यानी कि निलंबित हो, और दूसरी कंडीशन हो सकती है कि उस विधानसभा को डिसॉल्व कर दिया गया हो, यानी कि भंग कर दिया गया हो। सो फ्रेंड्स, क्या अंतर है सस्पेंडेड और डिसॉल्व्ड लेजिस्लेटिव असेंबली में, यानी कि क्या अंतर है निलंबित और भंग की हुई विधानसभा में। तो आइए एक एग्जाम्पल के थ्रू इस बात को मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। सो फ्रेंड्स, मान के चलिए कि आपके पास एक ग्लास है और उस ग्लास में पानी भरा हुआ है। तो अब ये जो ग्लास है, आप इसको मान के चलें कि ये विधानसभा है और उसके अंदर जो पानी भरा हुआ है वो विधानसभा के सदस्य हैं, यानी कि वो विधायक हैं या फिर वो एम एल एज हैं। ओके, अब फ्रेंड्स, यदि आप इस अब आप सभी जानते हैं कि जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, यानी कि पानी के कण हैं, वो मोशन में रहते हैं, वो इधर से उधर घूमते हैं। ओके, अब यदि आप इस पानी के ग्लास को फ्रीजर में रख दें तो क्या होगा, डेफिनेटली ये पानी जम जाएगा। ओके, और जब पानी जम जाएगा, पानी बर्फ बन जाएगा, तो उसके बाद जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, पानी के कण हैं, वो इधर से उधर नहीं घूम पाएंगे। उसके बाद आप इस पानी को पी भी नहीं पाएंगे क्योंकि पानी जम चुका है। ओके, बिल्कुल यही स्थिति होती है जब किसी विधानसभा को निलंबित यानी कि सस्पेंड कर दिया जाता है। तो जब किसी विधानसभा को निलंबित कर दिया जाता है तो जो विधायक हैं, यानी कि जो विधानसभा के सदस्य हैं, वो रहते तो विधानसभा में ही हैं, परंतु वो सदस्य वो सदस्य एक तरह से फ्रीज हो जाते हैं, यानी कि वो एक तरह से जम जाते हैं, यानी कि वो किसी भी प्रकार का कोई कार्य नहीं कर सकते, उनको किसी भी प्रकार का कार्य करने से रोक दिया जाता है। जैसे कि विधानसभा का क्या कार्य होता है? कानून बनाना। विधायकों का क्या कार्य होता है? कानून बनाना। तो अब उनको कानून बनाने से रोक दिया जाता है, अब वो अपने राज्य के लिए कानून नहीं बना सकते। तो निलंबित का मतलब है कि जब विधानसभा के जो सदस्य हैं, जब विधानसभा के सदस्यों को विधानसभा से बाहर नहीं किया गया है, वो अभी भी विधानसभा में ही हैं, परंतु अब वो काम नहीं कर सकते, उनको किसी भी प्रकार का काम करने से रोक दिया गया है। अब फ्रेंड्स, डिसॉल्व्ड लोक डिसॉल्व्ड लेजिस्लेटिव असेंबली या फिर भंग की हुई विधानसभा से क्या मतलब है? तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो ग्लास आपके हाथ में है वो विधानसभा है और उसके अंदर जो पानी है वो विधानसभा के सदस्य हैं। अब यदि आप इस पानी को ग्लास से बाहर फेंक दें तो अब आप कहेंगे कि ग्लास खाली हो चुका है और पानी अब ग्लास में नहीं है। ओके, बिल्कुल उसी प्रकार से यदि विधानसभा के सदस्यों को यानी कि विधायकों को या फिर एम एल एस को विधानसभा से हटा दिया जाए, उनको विधानसभा से बाहर कर दिया जाए, यानी कि विधानसभा खाली हो जाए और अब ये जो विधानसभा के सदस्य थे अब ये विधायक नहीं हैं, अब ये एम एल एस नहीं हैं, अब ये क्या है, अब ये एक आपकी और मेरी तरह एक आम आदमी है। ओके, सो अब ये हम सब की तरह एक आम आदमी है, अब ये विधायक नहीं रहे, अब ये मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं रहे और जो विधानसभा है यानी कि जो सदन है अब वो खाली हो चुका है, उसमें कोई भी विधायक नहीं है। तो ये मतलब होता है विधानसभा को भंग करने का, डिसॉल्व करने का। अब आइए देखते हैं कि इन दोनों ही कंडीशंस में क्या होता है। सो फ्रेंड्स, यदि हम बात करें सस्पेंडेड लेजिस्लेटिव असेंबली की, यानी कि ऐसी विधानसभा जिसको निलंबित किया गया हो, तो भले ही उसको निलंबित कर दिया गया है लेकिन जो उसके सदस्य हैं वो अभी भी विधानसभा के सदस्य हैं, वे अभी भी विधायक हैं, वे अभी भी एम एल एज हैं, यानी कि वे अभी भी अपने राज्य के लोगों के प्रतिनिधि हैं। तो इसका मतलब है कि भले ही उनको कोई कार्य करने से रोक दिया गया हो, भले ही वे कोई भी कार्य नहीं कर सकते, वे निलंबित हैं, लेकिन चूंकि वे अपने राज्य के लोगों के प्रतिनिधि हैं, अपने राज्य के लोगों के रिप्रेजेंटेटिव हैं, तो उनको राष्ट्रपति के चुनाव में वोट दिया जाना चाहिए। तो बिल्कुल यही होता है, यदि विधानसभा सस्पेंडेड हो यानी कि निलंबित हो तो भी उस विधानसभा के सदस्य यानी कि जो विधायक हैं या एम एल एज हैं, उस विधानसभा के निर्वाचित सदस्य तब भी राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा ले सकते हैं, वे तब भी राष्ट्रपति के चुनाव में वोट देते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, दूसरी कंडीशन क्या थी कि विधानसभा को भंग कर दिया गया, यानी कि लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व कर दिया गया। और भंग करने में क्या हुआ कि लेजिस्लेटिव असेंबली खाली हो गई, विधानसभा खाली हो गई, विधानसभा में कोई सदस्य बचा ही नहीं। और जब विधानसभा में कोई भी सदस्य नहीं बचा, विधानसभा पूरी तरह से खाली है, तो फिर वोट कौन देगा? दीवारें तो वोट देंगी नहीं, कुर्सी टेबल तो वोट देगी नहीं। जब विधानसभा में कोई है ही नहीं तो वोट कौन देगा?
इसलिए जब विधानसभा को भंग कर दिया जाता है, लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व कर दिया जाता है, तो उस समय फिर वो विधानसभा, उस राज्य की विधानसभा राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा नहीं लेती, वो विधानसभा राष्ट्रपति के चुनाव में वोट नहीं देती। अब फ्रेंड्स सवाल उठता है कि राष्ट्रपति के चुनाव में रिटर्निंग ऑफिसर कौन होता है, रिटर्निंग ऑफिसर या फिर निर्वाचन अधिकारी। तो राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचन अधिकारी कौन होता है? तो उससे पीछे पहले आप लोग मुझसे पूछेंगे कि सर रिटर्निंग ऑफिसर होता क्या है, निर्वाचन अधिकारी होता क्या है, क्या मतलब है इस बात का। सो फ्रेंड्स, रिटर्निंग ऑफिसर या निर्वाचन अधिकारी वो अधिकारी होता है जिसके पास किसी पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी यानी कि किसी निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव करवाने की पूरी जिम्मेदारी हो। यानी कि एक निर्वाचन अधिकारी एक किसी विशेष निर्वाचन क्षेत्र में यानी कि किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में चुनाव करवाने के लिए जिम्मेदार अधिकारी होता है। किसी भी निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव करवाने की पूरी जिम्मेदारी निर्वाचन अधिकारी के ऊपर होती है। जैसे कि फ्रेंड्स, लोकसभा चुनाव में किसी भी निर्वाचन क्षेत्र का जो निर्वाचन अधिकारी होता है वो डी एम को बनाया जाता है। बिल्कुल उसी प्रकार विधानसभा के चुनाव में किसी भी क्षेत्र के किसी भी निर्वाचन क्षेत्र के आ, किसी भी निर्वाचन क्षेत्र का निर्वाचन अधिकारी एस डी एम को बनाया जाता है। ये एक प्रैक्टिकल चीज है, यानी कि जब लोकसभा के चुनाव होते हैं तो किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी का रिटर्निंग ऑफिसर किसे बनाया जाता है, डी एम को बनाया जाता है। और जब विधानसभा के चुनाव होते हैं, राज्य की लेजिस्लेटिव असेंबली के चुनाव होते हैं, तो किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी के रिटर्निंग ऑफिसर एस डी एम को बनाया जाता है। ओके, सो जब लोकसभा चुनाव होंगे तो किसी भी निर्वाचन क्षेत्र का निर्वाचन अधिकारी कौन बनेगा, डी एम। और जब विधानसभा चुनाव होंगे तो किसी भी निर्वाचन क्षेत्र का निर्वाचन अधिकारी कौन बनेगा, एस डी एम। अब आप लोग पूछेंगे कि सर निर्वाचन क्षेत्र या कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या होती है। ये बात तो समझ में आ गई कि निर्वाचन अधिकारी क्या होता है, रिटर्निंग ऑफिसर क्या होता है, लेकिन निर्वाचन क्षेत्र या कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या होती है। तो जैसे कि मैंने आप सभी को बताया था फ्रेंड्स कि जब लोकसभा के चुनाव होते हैं तो लोकसभा में कितनी सीट हैं कुल, पाँच सौ तैंतालीस सीट्स। तो लोकसभा के चुनाव में पूरे देश को पाँच सौ तैंतालीस स्थानों में बांट दिया जाता है। ओके, चूंकि पाँच सौ तैंतालीस मेंबर्स को सिलेक्ट करना है, पाँच सौ तैंतालीस मेंबर्स को इलेक्ट करना है, तो पूरे देश को पाँच सौ तैंतालीस इलाकों में, पाँच सौ तैंतालीस एरियाज में बांट दिया जाता है। और हर जो एरिया होता है उस एरिया में से एक, हर जो एरिया है उस एरिया में से एक लोकसभा सदस्य को चुना जाता है, एक मेंबर ऑफ लोकसभा को इलेक्ट किया जाता है। और इस एरिया को हम बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूएंसी या फिर निर्वाचन क्षेत्र, यानी कि ऐसा क्षेत्र जहां से एक सदस्य को निर्वाचित किया जाए, ऐसा क्षेत्र जहां से एक मेंबर को इलेक्ट किया जाए। ओके, अब फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया कि निर्वाचन अधिकारी के ऊपर किसी भी निर्वाचन क्षेत्र के संपूर्ण चुनाव की जिम्मेदारी होती है, यानी कि रिटर्निंग ऑफिसर के ऊपर किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी के पूरे इलेक्शन की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। ओके, तो निर्वाचन अधिकारी क्या क्या काम करता है? जैसे कि मान के चलिए लोकसभा चुनाव में यदि कुछ कैंडिडेट्स खड़े हुए हैं, ओके, मान के चलिए किसी एक पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी से कुछ कैंडिडेट्स लोकसभा चुनाव में खड़े हुए हैं, तो अब ये जो कैंडिडेट्स हैं वो अपना नॉमिनेशन पेपर किसको देंगे? ये अपना नॉमिनेशन पेपर रिटर्निंग ऑफिसर को देंगे। यानी कि यदि किसी लोकसभा चुनाव में एक निर्वाचन क्षेत्र से कुछ उम्मीदवार खड़े हुए हैं, तो अब इन उम्मीदवारों को अपना नॉमिनेशन पेपर यानी कि अपना namankan patra भर के जमा करना होगा। तो अब ये अपना namankan patra किसको देंगे? ये अपना namankan patra निर्वाचन अधिकारी यानी कि रिटर्निंग ऑफिसर के पास जमा करेंगे। तो इस प्रकार से रिटर्निंग ऑफिसर जो है, निर्वाचन अधिकारी जो है, निर्वाचन अधिकारी जो है उसके ऊपर किसी भी पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूएंसी में यानी कि किसी भी विशेष निर्वाचन क्षेत्र के चुनाव का पूरा जिम्मा होता है। वो उस निर्वाचन क्षेत्र के लिए चुनाव कराने के लिए जिम्मेदार अधिकारी होता है। सो अब सवाल ये उठता है कि राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचन अधिकारी कौन है, president के इलेक्शन में रिटर्निंग ऑफिसर कौन है? सो फ्रेंड्स, president के इलेक्शन में सेक्रेटरी जनरल लोकसभा यानी कि लोकसभा महासचिव और सेक्रेटरी जनरल राज्यसभा यानी कि राज्यसभा महासचिव, ये दोनों रिटर्निंग ऑफिसर या निर्वाचन अधिकारी बनते हैं। और ये बारी बारी करके राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचन अधिकारी बनते हैं। जैसे कि मान के चलिए यदि एक किसी विशेष चुनाव में लोकसभा महासचिव राष्ट्रपति के चुनाव का निर्वाचन अधिकारी है, तो अगले चुनाव में राज्यसभा महासचिव राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचन अधिकारी बनेगा और उसके अगले चुनाव में फिर लोकसभा महासचिव निर्वाचन अधिकारी बनेगा और उसके अगले चुनाव में फिर से राज्यसभा महासचिव राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचन अधिकारी बनेगा। यानी कि ये दोनों एक एक करके राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचन अधिकारी बनते हैं। बिल्कुल उसी प्रकार से ये दोनों एक एक करके उपराष्ट्रपति के चुनाव में भी निर्वाचन अधिकारी बनते हैं। अब यदि आप लोगों को ये बात समझ में नहीं भी आई हो कि रिटर्निंग ऑफिसर या निर्वाचन अधिकारी क्या होता है, तो आप अभी सिर्फ इतना समझ लें कि रिटर्निंग ऑफिसर या निर्वाचन अधिकारी राष्ट्रपति के चुनाव में कौन बनता है। सो राष्ट्रपति के चुनाव में रिटर्निंग ऑफिसर या निर्वाचन अधिकारी लोकसभा महासचिव और राज्यसभा महासचिव एक एक करके बनते हैं। ओके, और जब हम चुनाव का टॉपिक लेंगे तो हम रिटर्निंग ऑफिसर या निर्वाचन अधिकारी पर फिर से डिटेल में चर्चा करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स अब सवाल आता है नॉमिनेशन पेपर का, यानी कि namankan patra का।
ओके, सो अब सवाल ये आता है कि राष्ट्रपति के चुनाव में जो उम्मीदवार खड़ा होना चाहता है वो नॉमिनेशन पेपर किस प्रकार से भरेगा। ओके, सो सबसे पहले मैंने अभी आपको ये बताया कि जो भी व्यक्ति राष्ट्रपति के चुनाव में उम्मीदवार है, जो उम्मीदवार बनना चाहता है, उसको एक नॉमिनेशन पेपर जमा करना होगा, एक namankan patra जमा करना होगा जिसमें उस कैंडिडेट की सारी जानकारी होगी। ये एक टाइप का फॉर्म है। ओके, और ये नॉमिनेशन पेपर या namankan patra किसके पास जमा किया जाएगा? रिटर्निंग ऑफिसर यानी कि निर्वाचन अधिकारी के पास जमा किया जाएगा। अब फ्रेंड्स, राष्ट्रपति के चुनाव में जो भी उम्मीदवार बनना चाहता है, ओके, यानी कि जो भी राष्ट्रपति के चुनाव में खड़ा होना चाहता है, तो उसका जो namankan patra है उसे कम से कम पचास मतदाताओं द्वारा प्रस्तावित होना चाहिए। यानी कि कम से कम मिनिमम पचास वोटर्स ने उस व्यक्ति के नॉमिनेशन पेपर को प्रपोज किया हो। कम से कम पचास मतदाताओं ने उस व्यक्ति के जो कि राष्ट्रपति के चुनाव में उम्मीदवार बनना चाहता है उस व्यक्ति के namankan patra को प्रस्तावित किया हो। तो क्या मतलब है किसी व्यक्ति namankan patra को प्रस्तावित करने से? सो इस बात का ये मतलब है कि ये जो पचास मतदाता हैं वो इस बात का समर्थन करते हैं कि इस व्यक्ति को राष्ट्रपति बनाया जाए, इस व्यक्ति को राष्ट्रपति के चुनाव में खड़ा होने दिया जाए। यानी कि ये जो पचास व्यक्ति हैं वो इस व्यक्ति के जो कि राष्ट्रपति के चुनाव में खड़ा हो रहा है उसके समर्थक हैं। उसके बाद ये जो इस व्यक्ति का namankan patra है उसे कम से कम अन्य पचास मतदाताओं द्वारा समर्थित होना चाहिए, यानी कि कम से कम अन्य पचास मतदाताओं का समर्थन प्राप्त होना चाहिए। और ये जो अन्य पचास मतदाता हैं ये पिछले वाले पचास मतदाता से अलग होंगे। ओके, यानी कि it should be seconded by another fifty voters, यानी कि कम से कम अन्य पचास मतदाताओं द्वारा इसके namankan patra को समर्थन मिला हो, यानी कि ये वो मतदाता हैं जो इस कैंडिडेट के सपोर्ट में हैं, जो इस कैंडिडेट के समर्थन में हैं, यानी कि ये मतदाता चाहते हैं कि इस व्यक्ति को राष्ट्रपति बनाया जाए। तो राष्ट्रपति के चुनाव के लिए जब भी कोई व्यक्ति उम्मीदवार बनना चाहता है और वो उसके लिए namankan patra भरता है तो उस namankan patra को कम से कम पचास मतदाताओं द्वारा प्रस्तावित होना चाहिए और उसके बाद अन्य पचास मतदाताओं द्वारा समर्थित होना चाहिए, यानी कि सपोर्टेड होना चाहिए। और ये जो अन्य पचास मतदाता हैं ये पहले पचास मतदाताओं से अलग होंगे जिन्होंने namankan patra को प्रस्तावित किया है। उसके बाद फ्रेंड्स, राष्ट्रपति के चुनाव में जो भी व्यक्ति खड़ा होता है उसको पंद्रह हजार रुपए जमानत राशि के रूप में जमा करवाना पड़ता है, यानी कि सिक्योरिटी डिपॉजिट के रूप में जमा करवाना पड़ता है। उसके बाद यदि राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद हो जाए, कोई डिस्प्यूट हो जाए, तो इस विवाद को सुनने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ सर्वोच्च न्यायालय के पास होता है। यानी कि राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित जो भी विवाद होगा, जो भी डिस्प्यूट होगी, उसकी हियरिंग की पावर सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास होती है, यानी कि उसकी सुनवाई की शक्ति सिर्फ और सिर्फ सर्वोच्च न्यायालय के पास होती है। और फ्रेंड्स, सर्वोच्च न्यायालय जो भी निर्णय देता है वो निर्णय अंतिम और हर किसी पर बाध्यकारी होता है, यानी कि हर किसी को उस निर्णय को मानना ही होगा।
अब फ्रेंड्स मान के चलिए कि एक व्यक्ति है जो कि राष्ट्रपति के चुनाव में जीत गया, ओके, और वो भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हो गया। उसने अपना कार्यभार संभाल लिया और वो अपना कार्य करने लगा। लेकिन इसी बीच जो दूसरी पार्टी थी उसने सर्वोच्च न्यायालय में केस कर दिया कि ये जो चुनाव है इसने चीटिंग करके जीता है, इसने इसमें बेईमानी की है, यानी कि चुनाव में क्या हो गया, विवाद हो गया, डिस्प्यूट हो गई। अब ये व्यक्ति चूंकि राष्ट्रपति का पद संभाल चुका है तो ये बहुत सारे निर्णय स्वयं भी लेगा और इसके नाम पे सरकार भी बहुत सारे निर्णय लेगी। तो कल जैसे कि मैंने आपको बताया था कि संघ कार्यपालिका के समस्त निर्णय राष्ट्रपति के नाम पर लिए जाते हैं, तो जो सरकार है वो भी राष्ट्रपति के नाम पर बहुत सारे निर्णय लेगी और जो ये व्यक्ति है वो भी बहुत सारे निर्णय लेगा। अब मान के चलिए ये केस चलता रहा और छह महीने बाद इस केस का नतीजा आया और छह महीने में इस व्यक्ति ने भी बहुत सारे निर्णय ले लिए और सरकार ने भी इसके नाम पर बहुत सारी नीतियां बना दी और निर्णय ले लिए। ओके, अब क्या हुआ फ्रेंड्स कि छह महीने बाद जब सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय आया तो न्यायालय ने बोला कि वास्तव में इस व्यक्ति ने चुनाव में चीटिंग की थी, इस कारण से इस चुनाव को रद्द किया जाता है, इस चुनाव को शून्य घोषित किया जाता है, यानी कि ये जो इलेक्शन है ये नल एंड वॉइड है। अब चूंकि इलेक्शन he null and void हो गया, चुनाव ही शून्य घोषित हो गया, तो जो व्यक्ति उस चुनाव द्वारा चुना गया था अब उसको अपना पद छोड़ना पड़ेगा। तो ये जो व्यक्ति है जो राष्ट्रपति के रूप में भी है उस व्यक्ति को अपना पद छोड़ना पड़ेगा। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है ये है कि इस व्यक्ति ने अपने इस कार्यकाल में, भले ही इसका कार्यकाल छह महीने का रहा, इस व्यक्ति ने अपने कार्यकाल में जितने भी निर्णय लिए या जितने भी निर्णय इसके नाम पर सरकार ने लिए, उन निर्णयों को शून्य घोषित नहीं किया जाएगा। वो निर्णय यथावत रहेंगे, यथास्थिति रहेंगे, उन निर्णय पर इसके हट जाने से कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। उसके बाद article fifty eight आता है। सो article fifty eight बात करता है क्वालिफिकेशन के बारे में, यानी कि अर्हता के बारे में, यानी कि यदि कोई व्यक्ति राष्ट्रपति बनना चाहता है तो उसके पास कम से कम क्या योग्यता होनी चाहिए, वो कितना क्वालिफाइड होना चाहिए। तो सबसे पहली अर्हता है कि उस व्यक्ति को भारत का नागरिक होना चाहिए, सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, यानी कि किसी भी अन्य देश का नागरिक भारत का राष्ट्रपति नहीं बन सकता है, कोई भी विदेशी भारत का राष्ट्रपति नहीं बन सकता है। यदि कोई व्यक्ति भारत का राष्ट्रपति बनना चाहता है तो उसे भारत का नागरिक होना अनिवार्य है। उसके बाद मिनिमम एज क्या है, यानी कि न्यूनतम आयु क्या है। तो फ्रेंड्स यदि कोई व्यक्ति राष्ट्रपति बनना चाहता है तो उसे कम से कम पैंतीस वर्ष का होना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति पैंतीस वर्ष से कम आयु का है तो वो व्यक्ति राष्ट्रपति के चुनाव में खड़ा नहीं हो सकता, यानी कि व्यक्ति कम से कम पैंतीस वर्ष का होना ही चाहिए, पैंतीस वर्ष या उससे अधिक का। उसके बाद तीसरी क्वालिफिकेशन है कि qualified to be a member of Lok Sabha, यानी कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए योग्य हो।
सो फ्रेंड्स, लोकसभा के सदस्य बनने की योग्यता क्या होती है, इस बारे में हम तब चर्चा करेंगे जब मैं आपको लोकसभा के बारे में पढ़ाऊंगा। तब तक के लिए आप बस इतना समझिए कि राष्ट्रपति बनने के लिए यह एक योग्यता आवश्यक है कि व्यक्ति को व्यक्ति लोकसभा का सदस्य बनने के लिए योग्य हो, यानी कि जो भी योग्यताएं, जो भी अर्हताएं व्यक्ति को लोकसभा के सदस्य बनने के लिए चाहिए, वो सभी अर्हताएं उस व्यक्ति के पास हों। उसके बाद must not be holding an office of profit, यानी कि वह व्यक्ति लाभ के पद पर नहीं हो। अब लाभ का पद या ऑफिस ऑफ प्रॉफिट क्या होता है, तो मान के चलिए एक व्यक्ति है संता नाम का, और वो व्यक्ति किसी पद पर है, ओके, किसी भी पोस्ट पर है। अब यदि उस व्यक्ति की नियुक्ति सरकार ने की है, यानी कि उसका अपॉइंटमेंट गवर्नमेंट ने किया है, उसके बाद उस व्यक्ति को हटाने की शक्ति भी सरकार के पास है। इसके अलावा उस व्यक्ति को उस कार्य के जो कार्य वो कर रहा है, यानी कि वो जिस पद पर है उसके लिए उसको पैसा मिल रहा है, सैलरी मिल रही है, तो ऐसे किसी भी पद को हम लाभ का पद या ऑफिस ऑफ प्रॉफिट कहते हैं। तो कोई भी व्यक्ति यदि राष्ट्रपति बनना चाहता है तो उसे किसी भी प्रकार के लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए राष्ट्रपति का पद, उपराष्ट्रपति का पद यानी कि president, वाइस president और मिनिस्टर्स ऑफ यूनियन और स्टेट यानी कि संघ या राज्य के मंत्री, ये जो भी पद हैं ये लाभ के पद नहीं होते। यानी कि कोई व्यक्ति पहले से यदि राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो या वो संघ का या राज्य का मंत्री हो, ओके, तो ये सभी व्यक्ति राष्ट्रपति के चुनाव में खड़े हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये पद लाभ के पद नहीं होते हैं। उसके बाद Parliament by law can declare some officers as not the office, some offices as not the office of profit, यानी कि कानून द्वारा संसद कुछ पदों को लाभ के पद की सूची से बाहर कर सकती है। ओके, यानी कि संसद एक कानून बनाए और उस कानून को बना के संसद ये घोषित कर दे कि ये जो जो पद हैं ये पद लाभ के पद नहीं हैं, तो फिर उन पदों को, उन ऑफिसेस को राष्ट्रपति के चुनाव के लिए लाभ का पद नहीं माना जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स article fifty nine, article fifty nine क्या कहता है कि if the winning candidate is a legislator of either house of the parliament और state legislature, he shall be deemed to have vacated his seat before entering the office of president. यानी कि अनुच्छेद उनसठ कहता है कि यदि संसद के किसी सदन या किसी राज्य की विधानमंडल के किसी सदन का कोई सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचित हो जाता है तो यह समझा जाएगा कि उसे सदन में अपना स्थान राष्ट्रपति के रूप में अपने पद ग्रहण की तारीख से रिक्त कर दिया है। सो, क्या मतलब है इस बात का? सो, इस बात का यह मतलब है कि सबसे पहले यहाँ पे बोला गया कि संसद के दोनों सदन, ओके। सो मान के चलिए कोई कोई व्यक्ति है जो लोकसभा का सदस्य हो या फिर वो राज्यसभा का सदस्य हो या फिर वो राज्य के किसी भी विधानमंडल का सदस्य हो, जैसे कि वो विधानसभा का सदस्य हो, ओके। तो मान के चलिए एक यहाँ पर हम लोकसभा का एग्जाम्पल लेके चलते हैं। तो मान के चलिए एक व्यक्ति है संता नाम का, और ये जो व्यक्ति है ये पहले से लोकसभा का सदस्य है। अब ये व्यक्ति राष्ट्रपति के चुनाव में खड़ा हुआ, ओके, और इसने चुनाव जीत लिया और चुनाव जीतने के बाद यह व्यक्ति राष्ट्रपति बन गया। ओके, सो अब इस व्यक्ति ये अब ये जो व्यक्ति है, अब जब ये राष्ट्रपति के रूप में अपना पद धारण करेगा, ओके, तो जब ये व्यक्ति राष्ट्रपति के रूप में अपने पद को ग्रहण करेगा तब यह समझ लिया जाएगा कि इस व्यक्ति ने सदन में अपने स्थान को खाली कर दिया है, यानी कि इसने लोकसभा में अपनी सीट को खाली कर दिया है। तो यदि मैं सीधी भाषा में कहूं तो इस बात का यह मतलब है कि यदि कोई लोकसभा का सदस्य है या राज्यसभा का सदस्य है या राज्य के किसी विधानमंडल का सदस्य है, ओके, और वो व्यक्ति यदि राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हो गया है, president के रूप में इलेक्ट हो गया है, और तो उस व्यक्ति को राष्ट्रपति के रूप में अपने पद ग्रहण से पहले सदन में अपनी सीट को खाली करना पड़ेगा। जैसे कि जो लोकसभा सदस्य था, जो हमारा संता है, वो एक लोकसभा सदस्य था और वो राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हो गया था। ओके, तो जब वो राष्ट्रपति के रूप में अपना पद ग्रहण करेगा, जब वो राष्ट्रपति के ऑफिस में एंटर करेगा, उससे पहले उसको लोकसभा की सदस्यता छोड़नी पड़ेगी, उससे पहले उसको लोकसभा में अपनी सीट खाली करनी पड़ेगी। ओके, सो राष्ट्रपति के रूप में पद ग्रहण करने की तारीख से यह समझ लिया जाएगा कि उसने अपना जो उसकी सीट थी उस उसने उसे सदन में रिक्त कर दिया है, उसने सदन में अपने स्थान को रिक्त कर दिया है। उसके बाद आती है फ्रेंड्स president की ओथ यानी कि शपथ। So under article sixty Chief Justice of India conducts the oath on the president, यानी कि अनुच्छेद साठ के तहत भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं। तो क्या मतलब है इस बात का? सो इस बात का यह मतलब है कि अनुच्छेद साठ के तहत राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश की उपस्थिति में शपथ लेते हैं। ओके, सो president जब अपना ऑफिस में एंटर करते हैं, यानी कि राष्ट्रपति, जब कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति का चुनाव जीतने के बाद राष्ट्रपति के पद को ग्रहण करता है, उसके पहले उसे शपथ लेनी होती है। तो वह व्यक्ति जो राष्ट्रपति के पद को ग्रहण करने वाला है उसे भारत के मुख्य न्यायाधीश की उपस्थिति में शपथ लेनी पड़ती है। ओके, सो हम बोलेंगे कि भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं। और यदि मुख्य न्यायाधीश ना हो, वो एब्सेंट हो, तो उनकी एब्सेंसी में कौन करेगा? So senior most जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, यानी कि भारत के मुख्य न्यायाधीश की अनुपस्थिति में सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति को शपथ दिलाएंगे। अब फ्रेंड्स आइए देख लेते हैं कि राष्ट्रपति की शपथ यानी कि ओथ कैसी दिखती है, क्या है ओथ। तो राष्ट्रपति की ओथ इस टाइप से है, I do swear in the name of God that I will faithfully execute the office of President of India and will to the best of my ability preserve, protect and defend the Constitution and the law, and that I will devote myself to the service and well-being of the people of India.
यानी कि मैं, और यहाँ जो अमुक है और जो यहाँ पे नाम लिखा है, यहाँ जो व्यक्ति राष्ट्रपति के रूप में पद धारण करने जा रहा है चुनाव जीतने के बाद, उसे अपना नाम बोलना है। ओके, जैसे कि यदि आपका नाम ईश्वर प्रसाद है तो आपको ईश्वर प्रसाद लिखना है। तो मैं ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं श्रद्धापूर्वक भारत के राष्ट्रपति के पद का कार्यपालन तथा अपनी पूरी योग्यता से संविधान और विधि का परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगा और मैं भारत की जनता की सेवा और कल्याण में निरत रहूंगा। सो फ्रेंड्स, क्या मतलब है इस ओथ का, क्या मतलब है इस शपथ का? तो यहाँ पे जो मेन uh, पॉइंट्स हैं, जो कीवर्ड्स हैं, उनको मैंने अंडरलाइन कर दिया है। तो सबसे पहला कीवर्ड है कि राष्ट्रपति के पद का कार्यपालन। तो पहली पंक्ति में क्या लिखा है कि मैं ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं श्रद्धापूर्वक भारत के राष्ट्रपति के पद का कार्यपालन करूंगा। सो, क्या मतलब है इस बात का? सो, इस बात का ये मतलब है कि वो व्यक्ति जो राष्ट्रपति का पद धारण करने जा रहा है, वो व्यक्ति जो इस शपथ को ले रहा है, वो ईश्वर को साक्षी मान के यह प्रतिज्ञा करता है, वो ईश्वर की कसम खाता है कि राष्ट्रपति के रूप में उसके जितने भी कर्तव्य होंगे, उसके जितने भी कार्य होंगे, उसकी जितनी भी जिम्मेदारियां होंगी, सो राष्ट्रपति के रूप में उसके जितने भी कर्तव्य होंगे वो उनका ईमानदारी से निर्वहन करेगा, वो अपने सभी कर्तव्यों को ईमानदारी से पूरा करेगा। ओके, उसके बाद अपनी पूरी योग्यता से संविधान और विधि का परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगा। ओके, यानी कि व्यक्ति ईश्वर को साक्षी मान के इस बात की प्रतिज्ञा ले रहा है कि वो संविधान का और विधि का संरक्षण करेगा। तो संविधान और विधि के संरक्षण करने से क्या मतलब है कि व्यक्ति संपूर्ण प्रयास करेगा कि देश में कोई भी व्यक्ति या सरकार संविधान का उल्लंघन ना करे, देश को संविधान के प्रावधानों के हिसाब से चलाया जाए, देश को विधि के अनुसार चलाया जाए। उसके बाद मैं भारत की जनता की सेवा और कल्याण में निरत रहूंगा। यानी कि व्यक्ति ईश्वर को साक्षी मान के इस बात की शपथ ले रहा है कि जब से वो राष्ट्रपति बनेगा और उसका जितना भी कार्यकाल रहेगा, ओके, तो वो अपने संपूर्ण कार्यकाल में अपना पूरा समय भारत की जनता की सेवा के लिए समर्पित कर देगा। वो जनता की सेवा करेगा और जन कल्याण को अधिक से अधिक बढ़ावा देगा। सो ये मतलब है राष्ट्रपति की शपथ का। उसके बाद आइए फ्रेंड्स हम डिस्कस कर लेते हैं टेन्योर के बारे में, यानी कि कार्यकाल के बारे में। सो article छप्पन, अनुच्छेद छप्पन बात करता है राष्ट्रपति के टर्म, यानी कि राष्ट्रपति की पदावधि के बारे में। सो, पदावधि या टर्म का क्या मतलब होता है? सो, इस बात का मतलब होता है कि एक व्यक्ति जिस पद पर वो है वो उस पद पर कितने समय तक रहेगा, एक व्यक्ति किसी विशेष पद को कितने समय तक धारण करेगा। जैसे कि यदि कोई व्यक्ति राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है तो वो कितने समय तक अब राष्ट्रपति के पद को धारण कर सकता है। ओके, सो, राष्ट्रपति की जो पदावधि है वो होती है पांच साल की। ओके, यानी कि जो व्यक्ति राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है वो पांच साल तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। और ये पांच साल कब से गिने जाते हैं? From the date he enters office, यानी कि जिस तारीख से वह कार्यालय में प्रवेश करता है उस तारीख से ये पांच साल गिने जाते हैं। उसके बाद आता है article सत्तावन। सो अनुच्छेद सत्तावन क्या कहता है कि a person can be re-elected n number of times, यानी कि एक व्यक्ति को कई बार पुनः निर्वाचित किया जाता है। सो, अनुच्छेद सत्तावन बात करता है पुनः निर्वाचन के बारे में कि यदि कोई व्यक्ति एक बार राष्ट्रपति बन गया तो क्या वो फिर से राष्ट्रपति बन सकता है? तो इस बात का जवाब है हाँ, व्यक्ति कितनी बार भी राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हो सकता है। संविधान इस बात पर कोई रोक नहीं लगाता है, व्यक्ति जितनी बार राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित होना चाहे वो हो सकता है। उसके बाद friends, Election Commission of India holds election of president before five years are over but new president joins after five year, यानी कि नए राष्ट्रपति की चुनाव सेवारत राष्ट्रपति के कार्यकाल के दौरान होते हैं। सो, इस बात का क्या मतलब है? तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि कोई व्यक्ति जो राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हुआ, ओके, उसके बाद वो वो अपने ऑफिस में एंटर हुआ, ओके, यानी कि उसने अपना कार्यालय में प्रवेश किया, और जिस दिन उसने अपने कार्यालय में प्रवेश किया, यानी कि जिस दिन उसने राष्ट्रपति के रूप में पद को धारण किया, उस दिन से अगले पांच साल तक के लिए वो व्यक्ति राष्ट्रपति रहेगा। लेकिन इस व्यक्ति के पांच साल पूरे होने के बाद, यानी कि इस व्यक्ति की पदावधि के बाद हमें दूसरे राष्ट्रपति की आवश्यकता होगी। सो, अब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यानी कि भारत निर्वाचन आयोग की जिम्मेदारी होती है कि कि सेवारत राष्ट्रपति के कार्यकाल के दौरान ही, यानी कि जो व्यक्ति अभी राष्ट्रपति के रूप में पद धारण किए हुए है उस व्यक्ति के पांच साल पूरे होने से पहले भारत निर्वाचन आयोग नए राष्ट्रपति के लिए चुनाव करवा लेगा। ओके, सो जो व्यक्ति अभी राष्ट्रपति के रूप में पद धारण किए हुए है उस व्यक्ति के पांच साल पूर्ण होने से पहले ही चुनाव आयोग नए राष्ट्रपति के लिए चुनाव करवा लेगा। लेकिन जो नया राष्ट्रपति है वो अभी अपने ऑफिस को ज्वाइन नहीं करेगा, यानी कि अभी वो अपने पद को धारण नहीं करेगा। वो अपने पद को धारण कब करेगा? जब ये वाला जो राष्ट्रपति है, जो पुराना राष्ट्रपति है, उसके पांच साल पूरे हो जाएंगे। तो जब पुराने राष्ट्रपति के पांच साल पूरे हो जाएंगे तो वो अपने पद से पद को छोड़ देगा और उसके बाद जो नया राष्ट्रपति है वो पद को धारण करेगा। और फ्रेंड्स, यदि किसी स्थिति में भारत निर्वाचन आयोग सही समय पर नए राष्ट्रपति के लिए चुनाव नहीं करवा पाता, यानी कि पांच साल के भीतर नए राष्ट्रपति के लिए चुनाव नहीं करवा पाता, तब जो पुराना वाला राष्ट्रपति है, यानी कि जो राष्ट्रपति अभी पद को धारण किए हुए है, वो राष्ट्रपति के पद को तब तक धारण किए रहेगा तब तक जब तक कि चुनाव आयोग नए राष्ट्रपति के लिए चुनाव ना करवा दे।
उसके बाद फ्रेंड्स बात आती है वैकेंसी की या रिक्ति की। सो वैकेंसी या रिक्ति का क्या मतलब होता है कि यदि राष्ट्रपति का पद खाली हो, कोई भी व्यक्ति उस पद को धारण नहीं किए हुए हो, तो अब वैकेंसी के क्या क्या कारण हो सकते हैं, रिक्ति के क्या कारण हो सकते हैं। तो सबसे पहला कारण है रेजिग्नेशन या पद त्याग। यानी कि अब मान के चलिए कोई व्यक्ति जो राष्ट्रपति के रूप में पद धारण किए है, यानी कि जो भारत का राष्ट्रपति है, अब वो राष्ट्रपति के रूप में कार्य नहीं करना चाहता, अब उसे कुछ और काम करना है, उसका मन नहीं है, तो वो व्यक्ति रिजाइन कर सकता है, यानी कि वो अपना त्यागपत्र दे सकता है। उसके अलावा इंपीचमेंट, इंपीचमेंट या महाभियोग का क्या मतलब है कि यदि भारत का राष्ट्रपति संविधान का उल्लंघन करता है तो इस आधार पर संसद राष्ट्रपति पर महाभियोग चला सकता है और महाभियोग चलाकर राष्ट्रपति को उसके पद से हटा सकता है। उसके अलावा यदि किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाए तो मृत्यु तो नेचुरल एक्ट है, ओके, इस पर किसी का बस है नहीं, तो यदि किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाए तो इन तीनों ही परिस्थितियों में जो व्यक्ति राष्ट्रपति के पद पर था अब वो उस पद पर नहीं रहेगा और राष्ट्रपति का पद खाली हो जाएगा। अब फ्रेंड्स उसके बाद जो अब चूंकि पद खाली हो चुका है तो अब अगला चुनाव कब होगा, तो रिक्ति की तारीख से छह महीने के भीतर, यानी कि भारत निर्वाचन आयोग की जिम्मेदारी होती है कि जिस तारीख को रिक्ति हुई है, जिस तारीख को पद रिक्त हुआ है, उस तारीख से अगले छह महीने के भीतर नए राष्ट्रपति के लिए चुनाव करवा लिए जाएं और नए राष्ट्रपति को निर्वाचित कर लिया जाए। ओके, उसके बाद when there is a vacancy or absence in the office of president then vice president acts as president by taking the oath conducted by C J I. यानी कि राष्ट्रपति के पद में आकस्मिक रिक्ति के दौरान या उनकी अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा शपथ लेने के बाद राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। सो, क्या मतलब है इस बात का? सो, जैसे कि सबसे पहले आप ये समझें कि रिक्ति और अनुपस्थिति में क्या डिफरेंस है, यानी कि वैकेंसी और एब्सेंस में क्या डिफरेंस है। तो रिक्ति या वैकेंसी क्या होती है ये मैंने आपको पहले ही समझा दिया है। सो, रिक्ति या वैकेंसी में क्या होता है कि या तो व्यक्ति की मृत्यु हो गई है, या फिर उसने इस्तीफा दे दिया है, या फिर उस व्यक्ति को हटा दिया गया है। यानी कि तीनों ही स्थितियों में क्या हो रहा है कि पद खाली हो चुका है, पद को कोई भी व्यक्ति धारण नहीं किए हुए है। लेकिन अनुपस्थिति में या एब्सेंस में ऐसा नहीं होता है। अनुपस्थिति या एब्सेंस में क्या होता है कि कोई व्यक्ति पद पर है, पद खाली नहीं है, कोई व्यक्ति पद को धारण किए हुए है, लेकिन वो किसी कारण से अपना कार्य नहीं कर पा रहा है। जैसे कि मान के चलिए यदि व्यक्ति बीमार हो तो भले ही वो व्यक्ति उस पद को धारण किए है, लेकिन वो चूंकि वो बीमार है तो वो अपना काम नहीं कर पाएगा, वो अपना काम नहीं कर पाएगा, अपने कर्तव्य का निर्वहन नहीं कर पाएगा। बिल्कुल उसी प्रकार मान के चलिए कि यदि राष्ट्रपति महोदय अपने परिवार के साथ छुट्टी पर जाते हैं, ओके, हॉलीडे पर जाते हैं, तो इस दौरान भी वो अपने कार्य को करने के लिए उपस्थित नहीं होंगे। तो अनुपस्थिति का ये मतलब होता है। तो ऐसी दोनों स्थितियों में, यानी कि या तो रिक्ति हो या अनुपस्थिति हो, या तो वैकेंसी हो या एब्सेंस हो, इन दोनों ही कंडीशन में उपराष्ट्रपति जो है, वाइस president जो है, वो भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है, लेकिन उसे राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने से पहले शपथ लेनी होती है। ओके, सो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है, लेकिन उसे राष्ट्रपति के रूप में कार्य संभालने से पहले शपथ लेनी होती है, ओथ लेनी होती है। और इनको भी ओथ कौन दिलवाते हैं? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, यानी कि भारत के मुख्य न्यायाधीश। उसके बाद maximum time for which vice president can act as president is six months, but in case of absence it can be more than six months also. यानी कि उपराष्ट्रपति अधिकतम छह महीने की अवधि के लिए राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है, लेकिन अनुपस्थिति की दशा में यह छह महीने से अधिक भी हो सकता है। तो क्या मतलब है इस बात का? सो इस जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यदि राष्ट्रपति के पद में रिक्ति हो गई है, या डेथ के कारण, मृत्यु के कारण, महाभियोग के कारण, या फिर त्याग पत्र के कारण, तो ऐसी अवस्था में भारत निर्वाचन आयोग की जिम्मेदारी होगी कि वो रिक्ति की तारीख से अगले छह महीने के भीतर राष्ट्रपति के लिए चुनाव करवाएं और नए राष्ट्रपति को निर्वाचित करें। यानी कि यदि राष्ट्रपति के पद में रिक्ति हुई है तो उपराष्ट्रपति अधिक से अधिक छह महीने के लिए राष्ट्रपति के पद को धारण करेगा। क्यों? क्योंकि छह महीने के भीतर नए राष्ट्रपति को चुन लिया जाएगा और नया राष्ट्रपति अपना पद धारण कर लेगा। लेकिन फ्रेंड्स, यदि राष्ट्रपति अनुपस्थित है तो ऐसी दशा में उपराष्ट्रपति छह महीने से अधिक समय के लिए भी राष्ट्रपति के पद को धारण कर सकता है। कैसे? मान के चलिए कि यदि राष्ट्रपति की बहुत अधिक तबीयत खराब है, उनको कोई गंभीर बीमारी है, तो डॉक्टर ने उनसे बोला है कि आपको आठ महीने का बेड रेस्ट करना है, आपको आठ महीने आराम करना है, तो अब अगले आठ महीने के लिए राष्ट्रपति का काम कौन संभालेगा? डेफिनेटली उपराष्ट्रपति ही संभालेंगे। यानी कि अनुपस्थिति की दशा में छह महीने से अधिक के लिए भी राष्ट्रपति के पद पर उपराष्ट्रपति रह सकता है। उसके बाद if vice president is not there then chief justice of India would act as president. यानी कि यदि उपराष्ट्रपति नहीं हो तो फिर कौन राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा? तो सी जे आई यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, यानी कि भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे। ओके, सो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोगों को लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। फ्रेंड्स, आप में से जिस किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट नहीं किया है, तो मेरा आप सभी से अनुरोध है कि आप लोग बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल को सिलेक्ट करें। ओके, क्योंकि बाय डिफॉल्ट यूट्यूब क्या करता है कि वो पर्सनलाइज पे कर देता है, तो आपको बेल आइकन को प्रेस करना है और जो ऑप्शन सबसे ऊपर है ऑल वाला, ऑल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ओके, सो आपको बेल आइकन को प्रेस करना है और फिर ऑल को सिलेक्ट करना है। सो फ्रेंड्स, यदि आपको लेक्चर अच्छे से समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोट्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, सो आप डिस्क्रिप्शन से नोट्स को डाउनलोड कर लें। Till then take care of yourself, thank you.